RASA International School की तरफ से आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम हिंदी साहित्य का पाठ सत्रह, जिसका नाम है सांस सांस में बांस, उस अध्याय का शेष भाग पढ़ेंगे। पिछली वीडियो में हमने इसकी रीडिंग की थी, तो इस वीडियो में हम इसका अर्थ समझते हैं। तो आइए शुरू करते हैं पाठ सत्रह, सांस सांस में बांस। एक जादूगर थे चंग की चंगल नवा। एक जादूगर जिनका नाम क्या थे, क्या था? चंग की चंगल नवा। वह थे। अपने जीवन में उन्होंने कई बड़े बड़े करतब दिखाए अपने जीवन में उन्होंने, क्योंकि वह जादूगर थे तो उन्होंने बहुत से करतब दिखाए थे अपने जीवन में। जब मरने को हुए तो लोगों से बोले, जब वह मरने को हुए तो लोगों से क्या बोले? मुझे दफनाए जाने के छठे दिन मेरी कब्र खोद कर देखोगे तो कुछ नया सा पाओगे। तो वह जो जादूगर थे वह क्या बोलते हैं कि जब मैं मेरे मरने के बाद जो लोग मुझे दफनाएंगे, मुझे दफनाने जाने के बाद छठवें दिन मेरी कब्र खोद कर देखोगे तो आप सब कुछ नया पाओगे। कहा जाता है कि मौत के छठे दिन उनकी कब्र खोदी गई, तो उन्होंने ऐसा बोला था। तो फिर ये भी कहा गया है कि मौत के छठवें दिन, मौत जब उनकी हुई थी, जब उनकी मृत्यु हुई थी, तो उसके छठवें दिन उनकी कब्र भी खोदी गई और उसमें से निकले बांस की टोकरियों के कई सारे डिज़ाइन। तो जब जो वो खोदी गई उनकी कब्र, तो उसके अंदर से क्या निकला? बहुत से निकल, क्या निकला था? बांस की टोकरियों के कई डिज़ाइन निकले थे। लोगों ने उन्हें देखा, पहले उनकी नकल की और फिर नए डिज़ाइन भी बनाए। लोगों ने जब वो बांस की टोकरियां देखी तो उन्होंने क्या किया, पहले वो उसकी नकल की, फिर नए डिज़ाइन भी बनाए। बांस भारत के विभिन्न हिस्सों में बहुतायत में होता है। बांस जो है वो भारत के बहुत से हिस्सों में, बहुत सी जगह पर बहुत आयात होता है, मतलब बहुत होता है। भारत के उत्तर पूर्वी क्षेत्र में सातों राज्यों में बांस बहुत उगता है। जो भारत के उत्तर पूर्वी क्षेत्र हैं, वहाँ पर जो राज्य हैं, वहाँ पर बांस बहुत होता है, इसलिए वहाँ बांस की बांस की चीज़ें बनाने का चलन भी खूब है। इसी वजह से, क्योंकि वहाँ बांस बहुत होता है, इसी वजह से वहाँ पर जो भी वस्तुएं हैं, चीज़ें हैं, वो सभी बांस से बनने का वहाँ पर खूब चलन है। सभी समुदायों में सभी समुदायों के भरण पोषण में इसका बहुत हाथ है और जो समुदाय हैं, बहुत से संस्थाएँ हैं, उन सब में इनका भरण पोषण करने का बहुत बड़ा हाथ है। यहाँ हम ख़ास तौर पर देश के उत्तरी पूर्वी राज्य नागालैंड की बात करेंगे। तो हम अभी जो बात करेंगे वो कहाँ की, किस उत्तरी पूर्वी राज्य की बात करेंगे? नागालैंड की बात करेंगे। नागालैंड के निवासियों में बाँस की चीज़ें बनाने का खूब प्रचलन है। जो नागालैंड के निवासी हैं, वहाँ रहने वाले लोग हैं, वहाँ वो लोग बाँस की चीज़ें बहुत बनाते हैं। प्रचलित है वहाँ का बाँस, इसीलिए वहाँ पर बाँस बन की चीज़ें भी बनाई जाती हैं। इंसान ने जब हाथ से कलात्मक चीज़ें बनानी शुरू की, बाँस की चीज़ें तभी से बन रही हैं। जब से इंसान ने, व्यक्ति ने हाथ की जो कलात्मक चीज़ें हैं, हाथ से जो बनाई जाती हैं, कलाएँ बनाई जाती, बनानी जब से शुरू की, तब से ही बाँस की चीज़ें भी बन रही हैं। आवश्यकता के अनुसार इसमें बदलाव हुए हैं और अब भी हो रहे हैं और जैसे जैसे आवश्यकता होती है, उस प्रकार इसमें बदलाव भी हुए हैं और अभी भी बदलाव होते ही जा रहे हैं। कहते हैं कि बाँस की बुनाई का रिस, रिश्ता एक दौर से है। जो बाँस की जो बुनाई होती है, उसका जो रिश्ता है वह कब से है? उस दौर से है जब इंसान भोजन इकट्ठा करता था। तो जो बाँस की बुनाई कब से हो रही है? जब से हो रही है, जब जो भोजन इकट्ठा करता था इंसान, उस समय से बाँस की बुनाई का रिश्ता उस दौर से है। शायद भोजन इकट्ठा करने के लिए ही उसने ऐसी डलियानुमा चीज़ें बनाई होंगी। भोजन इकट्ठा करने की वजह से ही उसने क्या किया होगा, शायद ऐसा कहा जाता है कि उसने भोजन इकट्ठा करने के लिए ही ऐसी डलियानुमा चीज़ें जो डलिया के आकार की होती हैं, ऐसी चीज़ें बनाई होंगी। क्या पता बया जैसी किसी चिड़िया के घोंसले से टोकरी के आकार और बुनावट की तरकीब हाथ लगी हो। जो बया एक पक्षी होता है, वह क्या करती है, वह छेद करके लकड़ी जैसा ही अपना घोंसला जो है वो बहुत अच्छे से बुनती है। लकड़ियों से ही वह अपना घोंसला जो है वो बुनती है। तो उसके जो घोंसले होते हैं वो बहुत सुंदर होते हैं। तो इसीलिए कहा गया है कि क्या पता जो बया जैसी जो किसी चिड़िया के घोंसले से उसमें टोकरी के आकार की बुनावट या तरकीब जो है वो सीखी हो, वैसी चीज़ें हाथ लगी हों। बाँस से केवल टोकरियाँ ही नहीं बनती, बाँस से केवल टोकरियाँ नहीं बनती, बाँस की खपच्चियाँ जो उसके छोटी छोटी खपच होती हैं, जिसको मतलब हम एक छोटा टुकड़ा बोल सकते हैं बाँस का, वो खपच्चियाँ से ढेर चीज़ें बनाई जाती हैं। जो छोटी छोटी खपच्चियाँ होती हैं उनसे भी बहुत सी चीज़ें बनाई जाती हैं, जैसे तरह तरह की चटाइयाँ, टोपियाँ, टोकरियाँ, बर्तन, बैलगाड़ियाँ, फर्नीचर, सजावटी सामान, जाल, मकान, पुल और खिलौने, ये सब भी उन खपच्चियों से छोटी छोटी जो टुकड़े होते हैं बाँस के उससे बनाया जा, बनाए जाते हैं।
असम में ऐसे ही एक जाल जकाई से मछली पकड़ते हैं। जो असम है, एक जगह है, यहाँ पर क्या होता है, इस, उसी खपच्चियों का जाल बना हुआ होता है, वह जकाई में मछली पकड़ते हैं वहाँ पर उसी जाल से। छोटी मछलियों को पकड़ने के लिए इसे पानी की सतह पर रखा रखा जाता है या फिर धीरे धीरे चलते हुए खींचा जाता है। तो वो क्या किया जाता है मछली को पकड़ने के लिए, छोटी मछलियों को पकड़ने के लिए जो ये बनाई जाता है जाल, उसको ज़मीन पर रखा जाता है, पानी की सतह पर रखा जाता है, पानी की जो सतह होती है वहाँ रखा जाता है और धीरे धीरे चलते हुए उसको खींचा जाता है, जिससे बाँस की खपच्चियों को इस तरह और बाँस की खपच्चियों को इस तरह बांधा जाता है कि वे एक शंकु का आकार ले लें। इस शंकु का ऊपरी सिरा अंडाकार होता है। तो आप देख रहे होंगे यहाँ पर कुछ चित्र बने हुए हैं, शंख के आकार का, शंकु के आकार का होता है ये, और ऐसा हिस्सा होता है इसका जो अंडाकार होता है, और निचले नुकीले सिरे पर खपच्चियाँ एक दूसरे से गुथी हुई होती हैं, और जो खपच्चियाँ हैं वो एक दूसरे से क्या होती हैं, गुथी हुई, जैसे चोटी बनती है गुथी हुई, इसी प्रकार वह बंधी हुई होती हैं, एक दूसरे से गुथी हुई होती हैं। खपच्चियों से तरह तरह की टोपियाँ भी बनाई जाती हैं, और जो खपच्चियाँ होती हैं छोटी छोटी, उनसे क्या बनाया जाता है, तरह तरह की टोपियाँ भी बनाई जाती हैं। असम के चाय बागानों के चित्रों में तुम्हें लोग ऐसी टोपियाँ पहने दिख दिख जाएँगे, और हाँ, उनकी पीठ पर टंगी बाँस की बड़ी सी टोकरी देखना ना भूलिएगा। जब आसाम में कभी भी आप जाएं, वहाँ क्या होता है, वहाँ की चाय, आसाम से चाय बनती है, तो जो वहाँ के बागान हैं, बाग हैं, वहाँ के चित्रों में आप देखेंगे जो व्यक्ति होते हैं वह क्या करते हैं, अपने पीठ पर बाँस की टोकरियाँ होती हैं, वह उन टोक टोकरियों को पीठ पर बांधते हैं और आसाम से चाय की पत्तियाँ तोड़ते हैं और वो उस टोकरी में रखते हैं। तो वो जो व्यक्ति हैं वह क्या पहने हुए होते हैं, वो भी टोपियाँ पहने हुए होते हैं और बाँस की टोकरियाँ होती हैं। तो कभी भी आप जाएं तो उन्हें भी देखना ना भूलें, या फिर कोई चित्र आपको मिलता है तो वह भी आप ज़रूर देखें। वह बाँस की बनी हुई होती हैं। जुलाई से अक्टूबर घनघोर बारिश के महीने, यानी लोगों के पास बहुत सारा खाली वक्त या कहो आसपास के जंगलों से बाँस इकट्ठा करने का सही वक्त। जुलाई से अक्टूबर किसका महीना होता है, घनघोर बारिश का महीना होता है, और यानी जो लोगों के पास क्या होता है, खाली वक्त होता है, बहुत सारा खाली वक्त होता है, या फिर यह कह सकते हैं कि आस जो आसपास के जंगलों जंगल होते हैं वहाँ पर बाँस इकट्ठा करने के लिए भी सही समय होता है। आमतौर पर वे एक से तीन साल की उम्र में उम्र वाले बाँस काटते हैं, और जो आमतौर पर वह क्या करते हैं, वह व्यक्ति जो बाँस होता है, वह तीन साल की उम्र वाले बाँस को काटते हैं। बड़े, सॉरी, बूढ़े बाँस सख्त होते हैं, जो बूढ़े बाँस होते हैं, जो बुज़ुर्ग हो जाते हैं, तीन साल से ऊपर के हो जाते हैं, वह बाँस बाँस कैसे होते हैं? वह सख्त होते हैं और टूट भी जाते हैं, वह टूट जाते हैं। बाँस की शाखाएँ और पत्तियाँ अलग कर दी जाती हैं और जो बाँस की शाखाएँ होती हैं और उसकी जो पत्तियाँ होती हैं वो अलग कर दी जाती हैं। उसके बाद ऐसे बांसों को चुना जाता है जिसमें गांठें दूर दूर होती हैं। फिर उसमें से चुना जाता है उन बांसों को जिनकी बा, जिन बांसों में गांठें जो हैं वो बीच में जो आप देखते होंगे थोड़ी सी गांठ होती है, मोटाई होती है, वह दूर दूर हो ऐसे बांसों को चुना जाता है। दाव दाव यानी चौड़े चाँद जैसी फाल वाले चाकू से उसे उन्हें छील कर खपच्चियाँ तैयार की जाती हैं। दाव जिस जो एक यंत्र है चौड़ यानी चौड़े चाँद जैसी चाँद जैसी होती है, उसे दाव बोलते हैं, चाकू की तरह होती है, उससे उसको छील कर क्या बनाया जाता है, खपच्चियाँ बनाई जाती हैं। खपच्चियों की लंबाई पहले से ही तय कर ली जाती है। खपच्चियाँ कितने आकार की काटनी है, उसकी लंबाई जो है वह पहले से ही पता कर ली जाती है, तय कर ली जाती है कि किस आकार की काटनी है। मसलन आसन जैसी छोटी चीज़ें बनाने के लिए बाँस को हर एक गठान से काटा जाता है। तो जो मसलन है, आसन है, ऐसी चीज़ें जो बनानी होती हैं छोटी, तो उसके लिए बाँस को हर एक जो गठान होता है, गांठ होती है, उससे काट दिया जाता है। लेकिन टोकरी बनाने के लिए हो बनाने के लिए हो सकता है कि दो या तीन या चार गठानों वाली लंबी खपच्चियाँ काटी जाएँ। तो जो टोकरियाँ बनती हैं, क्योंकि उसमें लंबी हमें बाँस चाहिए, तो उसके लिए क्या करते हैं, तीन चार गठान वाली जो खपच्चियाँ होती हैं वो काटी जाती हैं। यानी कहाँ से काटा जाए यह टोकरी की लंबाई पर निर्भर करता है। तो वह लंबाई सोचते हैं कि कितनी लंबी टोकरी बनानी है तो उतनी लंबी ही उसको काटा जाए, उस पर निर्भर करता है कि कितनी लंबी टोकरी बनानी है, उसकी लंबाई पर उसको काटा जाता है। आमतौर पर खपच्चियों की चौड़ाई एक इंच से ज़्यादा नहीं होती और जो आमतौर पर बनाई जाती हैं उनकी जो खपच्चियों की चौड़ाइयाँ होती हैं वो एक इंच से ज़्यादा नहीं होती हैं। चौड़ी खपच्चियाँ किसी काम की नहीं होती हैं, इन्हें चीरकर पतली खपच्चियाँ बनाई जाती हैं। चौड़ी किसी काम की नहीं होती, उनको पतला किया जाता है उनको। फिर पतली खपच्चियाँ जो होती हैं वह लचीली होती हैं। क्यों पतला किया जाता है कि वह लचीली हो जाए, यदि चौड़ी रहेंगी तो वो सख्त रहेंगी, तो इसलिए उनको पतला किया जाता है, तो वो मोड़ने में उन्हें दिक्कत नहीं होती हैं, लचीली होती हैं। लची खपच्चियाँ चीरना उस्तादी का काम होता है। खपच्चियों को भी निकालना उन बाँस में से, ये भी उस्तादी का काम होता है। हाथों की कलाकारी के बिना खपच्चियों की मोटाई बराबर बनाए रखना आसान नहीं होता। हाँ, ये हाथ की कलाकारी होती है जिससे वो पतली पतली खपच्चियाँ बनाई जा सकती हैं। यह भी एक हुनर होता है। इस हुनर को पाने में काफ़ी समय लगता है। उसकी मोटाई एक बराबर आए, वह एक तरह की हो, वो कहीं से मोटी कहीं पतली ना हो, ये सब क्या है, यह भी एक हुनर होता है। इस तरह का हुनर भी आने में काफ़ी समय लगता है। जब किसी काम को हम करते रहते हैं तो हम उसमें एक्सपर्ट होते हैं, जब हमें उसका सही अंदाज़ा होता है किस प्रकार काटा जाता है तो ये हुनर पाने में भी काफ़ी समय लगता है। टोकरी बनाने से पहले खपच्चियों को चिकना बनाना ज़रूर, बहुत ज़रूरी होता है। टोकरी जब बनाना, बनानी होंगी तो जो हमने खपच्चियाँ उसमें से का, काटी हैं, बांस में से कटी हैं, तो उन खपच्चियों को क्या करना पड़ता है, चिकना करना पड़ता है। यहाँ फिर दाव काम आता है। तो जो दाव है, जो यंत्र है, वह काम आता है। क्यों? क्योंकि उससे चिक, चिकना किया जाता है। खपच्चियाँ बाएं हाथ में होती हैं और दाव दाएं हाथ में होता है। तो वो किस प्रकार बनाया जाता है, जो खपच्चियाँ होती हैं वे बाएं हाथ में होती हैं और जो दाव होता है वह दाएं हाथ में होता है, यानी सीधे हाथ में होता है। दाव का धारदार सिरा खपच्ची को दबाए रखता है। जो दाव का जो धारदार हिस्सा है वह किसको दबाए रखता है, खपच्ची को दबाए रखता है। जबकि तर्जनी दाव से के एकदम नीचे होती है। तर्जनी जो उंगली होती है वह दाव के जिस उसके नीचे होती है। इस स्थिति में बाएं हाथ से खपच्ची को बाहर की ओर खींचा जाता है और इस प्रकार बाएं हाथ से इस स्थिति में खींचा जाता है खपच्ची को, और इस दौरान दायां अंगूठा दाव के अंदर की ओर दबाता है और जो दा हमारा जो दायां हिस्सा है, सीधा हिस्से का अंगूठा, सीधे हाथ का अंगूठा है, उसको दाव जो है यंत्र उसके अंदर की ओर दबाया जाता है और दाव खपच्ची पर दबाव बनाते हुए घिसाई करता है। और जो दाव जो है यंत्र, चाकू नुमा यंत्र जो है, वह क्या करता है, वह उस पर घिसाई करता है। जब तक खपच्ची एकदम चिकनी नहीं हो जाती है, इस प्रक्रिया को दोहराया जाता है। जब तक वो चिकनी नहीं हो जाती तो ऐसा ही किया जाता है, कभी ऊपर कभी नीचे उसे खींच के चिकना किया जाता है। इसके बाद होती है खपच्चियों की रंगाई। फिर खपच्चियाँ जो होती हैं उनकी फिर रंगाई होती है, रंगा जाता है। उसके लिए ज़्यादातर गुड़हल, इमली के पत्ते पत्तियों आदि का प्रयोग उपयोग किया जाता है। काले रंग के लिए उन्हें आम की छाल में लपेटकर कुछ दिनों के लिए मिट्टी में दबाकर रख दिया जाता है। तो काला रंग यदि चाहिए होता है तो उसके लिए क्या कर दिया जाता है, उनको आम की छाल में लपेटकर और कुछ दिनों के लिए मिट्टी में दबाकर रख दिया जाता है। बांस की बुनाई जैसे ही होती है जैसे कोई और बुनाई, बांस की भी बुनाई उसी प्रकार होती है जैसे कोई भी बुनाई करते हैं। पहले खपच्चियों को चित्र में दिखाए गए तरीके से आड़ा रखा, आड़ा तिरछा रखा जाता है। पहले आड़ा और तिरछा रखा जाता है, फिर बाने और बारी बारी से ताने के ऊपर नीचे किया जाता है। एक प्रकार एक तरफ ताना होता है और एक तरफ बाना होता है। तो ताना एक बार लगा दिया जाता है, सारे बना दिए जाते हैं और उसके बाद बाने को क्या करा जाता है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे इस प्रकार निकाला जाता है। इसके चेक डिज़ाइन बनता है। इससे क्या होता है, जब वह एक बार ऊपर एक बार नीचे इस प्रकार बनता है तो चेक का डिज़ाइन बन जाता है। पलंग की निवाड़ की बुनाई की तरह, जो पलंग की पलंग जो होता है घरों में, उसकी निवाड़ जो होती है, जिससे बना हुआ होता है पलंग, उसे निवाड़ बोलते हैं। वह प्लास्टिक की भी हो सकती है, रस्सी की भी हो सकती है, कपड़े की भी हो सकती है। तो उससे जिस प्रकार बुनते हैं चारपाई पलंग, उसी तरह से डिज़ाइन बनता है चेक का। ट्विल बुनना हो तो हर एक बाना दो या तीन तानों के ऊपर और नीचे से जाता है। तो ट्विल एक बुनाई का नाम होता है। अगर उसे बुनना हो तो क्या करते हैं, हमने अभी इसमें बताया था कि बारी बारी एक ताना एक बाना होता है। इस प्रकार हम एक बार ऊपर एक बार नीचे ले जाके बुनाई करते हैं। लेकिन ट्विल जो बुनते हैं वह भी बुनाई होती है। उसमें क्या करते हैं, दो या तीन तानों के ऊपर और दो या तीन तानों के नीचे, बानों के नीचे इस प्रकार बुनते हैं। तो इससे कई सारे डिज़ाइन बन जाते हैं। ज़रूरी नहीं है कि एक ही बुनाई हो, बहुत सी बुनाई उस पर हम बना सकते हैं। टोकरी के सिरे पर खपच्चियों को या तो चो, चोटी की तरह गूंथ लिया जाता है या फिर कटे सिरों को नीचे की ओर मोड़कर फंसा दिया जाता है। तो जो टोकरी की जो खपच्चियाँ होती हैं उनमें चोटी की तरफ जो ऊपर होता है, जो ऊपर रह जाती हैं छोटी सी खपच्चियाँ, उनको क्या किया जाता है, या तो उन्हें चोटी की तरह गूंथ दिया जाता है, नहीं तो क्या करते हैं उसको मोड़कर अंदर की तरफ फंसा देते हैं और हमारी टोकरी तैयार हो जाती है। चाहो तो बेचो या घर के घर पर ही काम में ले लो। तो जो टोकरी बन जाती हैं तो उससे क्या कर सकते हैं, या चाहें तो बेच सकते हैं या फिर आप घरों के काम में ले सकते हैं। आपने भी बहुत सी जगह बांस की टोकरी देखी ही होंगी। तो आज हमने क्या पढ़ा? आज हमने पाठ सत्रह सांस सांस में बांस, उसका शेष भाग अर्थात अर्थ समझा।
तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक कवर करेंगे। तब तक आप इसका अभ्यास कीजिए। धन्यवाद।